हेलो फ्रेंड्स ओम फुर्जबा चंचल में आपका स्वागत है आज बनाएंगे कुर्मूर पोहा तो इसके लिए मैंने आपे कुर्मूरे जिसे मुर्मूरा भी कहते हो ले लिए हैं यहां पेने मटर को बॉयल कर लिया है आप चाहे तो फ्रोजन मटर भी यूज़ कर सकते है थंडी के मोसम में मटर अच्छी आती है इसलिए मैंने फ्रेश मटर को बॉयल कर लिया है यहां पे मैंने कड़ी पत्ता और हरी मिर्ची ले लिया है यहां पे मैंने प्याज को बारी काट लिया है पत्ता गोभी को बारी काट लिया है आप चाहे तो इसमें सिंगदाने भी मुझे सिंग्दाने इसमें पसंद नहीं है तो मैं स्किप कर रही हूँ आप एड़ कर सकते हैं तो चले हम अपने पोहा बनाने स्टार्ट करते हैं तो यहां पर हमने एक बरतन में पानी ले लिया है इसमें हम सबसे पहले अपने कुर्मूरों को भीगा के सॉफ्ट कर लेंगे थोड़े थोड़े इसमें कुर्मूरे डालेंगे और अच्छे से इसे पानी में सोक कर लेंगे हमें जादा दर इसमें भीगा के नहीं रखना है बस एक मिनट में हमारे यह अंदर पानी पी जाएंगा कुर्मूर अच्छे से अब इसे हातों से निचोड लेंगे एक साइड में प्लेट में निकाल लेंगे इसी तरीके से हम और कुर्मूर हैं पानी में डालके इन्हें भी हम सौफ्ट कर लेंगे अब जैसे ही कुर्मूर को पानी में डालेंगे यह पानी पी लेंगे आपको एक आवत्स ही आएगी अगर आप इसको निचोड़ना नहीं चाहते हैं तो पानी में डालके बस 15 से 30 सेकंड के बाद इस तरीके से निकाल लीजिए निचोड़ने की जुड़त नहीं है executive इसी तरीके से अपने सभी लुप को soft कर लूँगी हमने सभी कुमूरो को soft कर लिया है अब देख सकते है's तो चले ऊपना पोः बनाना इस्टार्ट करते है है कि हम ने कड़ाय में तयल गरम कर लिया है इसमें राय डालेंगे राई को पहले मच्छे से तड़कने देंगे हमारी राई तड़क चुकी है अब इसे दीजीरा डालेंगे थोड़ा अगर आपको इसमें जीरा पसंद नहीं है पोहमें तो आप इसकीब भी गर सकते है हमारा जीरा भी तड़क चुका है अब इसमें प्याज आलेंगे एंट मिक्स कर लेंगे हम इसके को साथ हरी मिल्ची और कड़ी पतac karda लिया था वह भी डाल देंगे प्याज को हम भूल लेंगे, प्याज हलकी सी भूल चुकी है, अब इसमें पत्ता को भी डालेंगे, जिसे हमने भारिक काट लिया था, इसे भी हम मिक्स कर लेंगे, और अच्छे से भूल लेंगे, जिससे पत्ता भी का कच्छापन निकल जाएगा, अगर आप कच्छी मटर ले रहे हैं, तो इसी टाइम पर इसमें मटर भी एड़ कर दीजिएगा, जिससे हमारी मटर भी अच्छे से पक जाएगी, हमारी उबलिव ही मटर है, तो हम थोड़ा बाद में एड़ करेंगे, इसमें भून लेंगे अच्छे से, हमारी प्याज और प भून लेंगे अच्छे से, हमारी मटर भी भून गई है, अब इसमें अपने मसाले एड़ करेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर, हमने इसमें हरी मिर्ची भी डाली है, तो हम लाल मिर्ची उसी साब से डालेंगे, थोड़ा सा गरम मसा लाला लाला नमाक स्वादा-अलोसा है मिक्स कर लेंगे और एक मिट तक अच्छे से मसालो के साथ अपनी प्याज पत्ता गोभी और मटर को भून लेंगे हमने सबजियों को मसाले के साथ भून लिया है अब इसमें अपने कूरमूरे डालेंगे जिसे हमने soft किया था अच्छे से mix कर लेंगे अब इसमें नीबू का रस डालेंगे अगर आपको नीबू का रस नहीं पसंदे तो आप skip भी कर सकते हैं जिसे हम अच्छे से mix कर लेंगे हमारा कुर्मूरे का पोहा तैयार है गैस की फ्लेम को हम बंद करते हैं अचली इसे हम सर्व करते हैं हमारा कुर्मूरे का पोहा तैयार है थोड़ा सा इसे हम उपर से हरा धनिया डालेंगे आप देख सकते हैं, कितना यम्मी लग रहा हैं, कितना टेस्टी लग रहा हैं, तो आप भी एक बाद जरू ट्रै कीजेगा, पोहा नॉर्मल पोहा तो हम नास्ते में हर बार बनाते हैं, एक बार कुर्मुले का पोहा ट्रै कीजेगा, आपको बड़ा पसंद आएगा, तो आप वीडियो पूरी देखने के लिए थैंक यू और मेरे चैनल होम फूट्स बाय चंचल को लाइक सब्सक्राइब और जाद से जादा शेर कीजेगा और बेल के बटन को दबाना ना भूलेगा थैंक यू